कुरोना वैरस ने पूरी मानव जाती की जिन्दगी को बदल कर रख दिया है लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि इसका दुनिया भर के जीव जन्तू और जानवरों पर क्या आसर पड़ा है इसी बात का पता लगाने के लिए UK के रिसर्चर एंथ्रो पाउज पर रिसर्च कर रहे हैं दरसल एंथ्रो पाउज का मतलब है वो कुछ महिनों का वक्त जब पूरी दुनिया थम गई थी न कहीं गाड़ियों और हवाई जहाज का आना जाना था और नहीं सड़कों पर इंसान दिखाई दे रहे थे इस शब्द में एंथ्रो का मतलब है इंसान और पाउज यानि वो वक्त जब सब कुछ थम चुका था रिसर्चर का मानना है कि लॉकडाउन की वज़स से प्रकृति में काफी बदलाओ देखी गई है खास कर शहरी इलाकों में ग्लोबल लॉकडाउन के बीच दुनिया भर से ऐसी कई तस्वीरे सामने आई जो वा कहीं चौकाने वाली थी जहां सेंटियागों के सडकों पर पूमा को देखा गया इटली के ट्राइस्टे हाबर में डॉल्फिन देखी गई तेल अवीब में दिन के वक्त लोमडी घूम रहे थे और समुद्र में रहने वाले जानवरों में भी बदलाओ देखा गया इन सब के पीछे अचानक पॉल्यूशन लेवल में आई गिरावट को ही एक बड़ा आधार माना जा रहा है इसी के साथ उन जानवरों के लिए लोगडाउन का वक्त बड़ा ही कटिन भी रहा जो शेहरी इलाकों में रहते थे क्योंकि सब कुछ बंध हो जाने की वज़ा से उन्हें खानापुर्ती लोगों के दुआरा नहीं की जा रही थी जब ये सवाल पूछा गया कि आखिर ये स्टेडी क्यों जरूरी है तो रिसर्चर ने बताया कि जिस प्रकार दुनिया भर में इंसानों की आबादी में बढ़ोतरी देखी जा रही है जिसका सीधा असर वातावरन और प्रकृती पर पढ़ रहा है उसी बीच ये स्टेडी इंसान और जानवरों के वहवार किस तरह जुड़े हुए हैं उसे भी बताने वाली है रिसर्चर्स का मानना है कि इस स्टेडी के जरिए कुछ ऐसी जानकारी सामने निकल कर आ सकती है जो ग्लोबल बायो डैवर्सिटी के लिए काफी महत्पूर होने वाला है लॉगडाउन की वज़े से इनसान के रोजमर्रा की जिन्दगी पर जिस तरह ताला लग चुका है उसका बड़ा ही जबरदस्त असर जमीन और समुद्र में देखा जा रहा है लॉगडाउन का सबसे ज्यादा फाइदा जानवरों को ही पहुचा है युनिवसिटी ओप सेंट एंड्रियूज में इंटरनेशनल बाय लॉगिंग सोसाइटी के प्रसिडेंट प्रोफेसर क्रिजिजन रड्स ने बताया कि रिसर्चर ने बायो लॉगर नामक एक छोटे से ट्रेकिंग मशीन को जानवरों पर लगाया था जिस से उनके मूवमेंट और बिहेवियर का पता चल सके और महमारी के बीच पूरी दुनिया से हमारे सामने ऐसी कई दुरलब जानकारियां सामने आ रही है प्रोफेसर रड्स का मानना है कि इस रिसर्च के बाद इनसानों की सेंट्रपिक नौलेज बढ़ेगी जिसकी वज़ा से हम आने वाले कई विनाशकारी संकट को टाल सकते हैं उन्होंने ये भी कहा कि ये रिसर्च हमें ये भी बताएगा कि इनसान और जानवरों के बीच किस तरह और कितनी दूरी बना कर रखने की जरूरत है प्यूश कुमार की रिपोर्ट हेडलाइन 61 के लिए